हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से हम अपने सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम्स के टॉपिक को आगे कंटिन्यू करते हैं, जहाँ पे एक्सरसाइज 13.5 है जो ऑप्शनल के नाम से है और जिसके क्वेश्चंस है काफ़ी अच्छे हैं और इनको आप लोग फेयर नोटबुक में आपको करने हैं और ज़रूर अच्छे से इनको करके देखें, कुछ और नया सीखने को हमें मिलेगा। फर्स्ट क्वेश्चन में ये कह रहा है, a copper wire is three M M in diameter. आपके पास एक कॉपर वायर है भाई, किसकी वायर है? कॉपर वायर, जिसका डायमीटर हमारे पास गिवन है जो कि थ्री एम एम है। It is wound about a cylinder whose length twelve centimetre and diameter ten centimetre. ये कह रहा है कि इस वायर को क्या किया गया है भाई, वाउंड द सिलेंडर, इस सिलेंडर के चारों ओर इस टाइप से ऐसे लपेटा गया है। और सिलेंडर के लिए गिवन है कि इसकी जो लेंथ है वो ट्वेल्व सेंटीमीटर है। लेंथ का मतलब है कि इसकी जो हाइट है वो ट्वेल्व सेंटीमीटर है। नेक्स्ट आपसे ये कह रहा है डायमीटर जो गिवन है सिलेंडर का वो टेन सेंटीमीटर है, टेन सेंटीमीटर है। तो इस सिलेंडर की जो रेडियस है इसको मैं कैपिटल आर से यूज़ कर रहा हूँ, जो कि हमारे पास फाइव सेंटीमीटर हो गई। नेक्स्ट अपने पास यहाँ क्या कह रहा है, so as to cover the curved surface area of the cylinder. तो यहाँ से इस वायर को इस टाइप से, जैसे मैंने ये एक वन सिंगल राउंड है वो शो कर रखा है, ऐसे ही नेक्स्ट सेकंड राउंड लोगे तो इस टाइप से ऐसे ऐसे कर करके ये कह रहा है कि इस पूरे को क्या कर रखा है, कवर किया हुआ है ऐसे इसको। आगे क्या कहना चाह रहा है भाई, find the length and mass of wire assuming the density of copper to be 8.88 gram per centimetre cube. तो पहले तो इस वायर की लेंथ बतानी है हमें, क्या बतानी है बेटा, इसकी लेंथ बतानी है। उसके बाद आपको आगे मास फाइंड करना है, और वो पर सेंटीमीटर क्यूब है तो क्लियर है, वॉल्यूम फाइंड करनी है, और वॉल्यूम भी तभी आएगी जब हमारे पास वायर की क्या आ जाएगी, लेंथ आ जाएगी। अब इसके लिए यहाँ पे थोड़ा सा सोच समझ के ध्यान देने की ज़रूरत है। जो कॉपर वायर है उसका डायमीटर हमारे पास थ्री एम एम है, बाकी जो यूनिट देख पा रहे हो सेंटीमीटर में गिवन है, तो इसको भी पहले तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर देंगे, और मिलीमीटर से सेंटीमीटर कन्वर्ट करते वक्त टेन से डिवाइड किया जाएगा, थ्री अपॉन टेन बन गया। अब उसके बाद आप यहाँ पे देखिए, one round of the wire covers three upon ten centimetre of the height of the cylinder. क्या क्या गया भाई इस बात के लिए कि जो इसका वन राउंड है ना, वन राउंड सिंगल जो राउंड है वो इसकी जो ये ट्वेल्व सेंटीमीटर टोटल हाइट है उसका थ्री अपॉन टेन कवर कर रही है वन राउंड के अंदर। कितना कवर कर रही है? थ्री अपॉन में टेन। और हमारे पास गिवन क्या है भाई? It is given that length of cylinder, या आप ये कह लो कि हाइट ऑफ सिलेंडर है वो ट्वेल्व सेंटीमीटर गिवन है। किसके इक्वल गिवन है? ट्वेल्व सेंटीमीटर के इक्वल गिवन है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो three upon ten centimetre is covered in one round. Three upon ten centimetre कितने में कवर हो रही है? वन राउंड में कवर हो रही है। तो आप यहाँ लिखोगे one centimetre is covered in, क्या हो जाएगा भाई? वन अपॉन में थ्री अपॉन टेन, तो टेन अपॉन में थ्री राउंड बन जाएगा। हमारे पास जो ये टोटल लेंथ या हाइट है कितनी है? ट्वेल्व है। तो twelve centimetre is covered in ten upon three into में ट्वेल्व, और ये आपके पास बन गया फोर्टी राउंड। फोर्टी राउंड में इस सिलेंडर का कर्व्ड सरफेस एरिया कवर हो पाएगा। कितने राउंड्स के अंदर है? फोर्टी में। तो उसके बाद यहाँ पे हम फाइंड कर देंगे अब वन राउंड की लेंथ क्या है। देखो टोटल लेंथ आ जाएगी आपके पास। टोटल हमें इतना पता चल चुका है कि फोर्टी राउंड है। फोर्टी राउंड है तो वन राउंड की लेंथ क्या है हमारे पास। तो यहाँ से ध्यान दो, वन राउंड, वन राउंड ये कहाँ है? इस सर्कल का जो कर्व्ड सरफेस एरिया है ना, कर्व्ड सरफेस है उसके ऊपर है। तो इसकी सिलेंडर की, सॉरी सिलेंडर, सिलेंडर की जो सरकमफ्रेंस होगी वो हमारे पास लेंथ ऑफ वन राउंड आ जाएगी। तो यहाँ से हम फाइंड कर देंगे length of wire required to complete one round is equals to क्या कहलाएगा भाई? सरकमफ्रेंस ऑफ सिलेंडर। और सरकमफ्रेंस ऑफ सिलेंडर क्या होती है आपके पास? टू पाई आर। तो सिलेंडर वाले रेडियस को मैंने कैपिटल आर से लिखा है।
Is equals to two pi into R की वैल्यू क्या है, फाइव है, five into two ten pi centimetre आ गया। ये क्या आ गया, length of wire required to complete one round, one round को जो कंप्लीट किया जा रहा है उसमें लेंथ है टेन पाई। टोटल कितने राउंड है भाई, फोर्टी राउंड है, और फोर्टी राउंड है तो यहाँ से क्या फाइंड कर देंगे हमें, length of wire is equals to forty into ten pi is equals to four hundred pi हो गया। अब हमारे पास यहाँ पे कंप्लीट आंसर बन जाएगा अगर हम पाई की वैल्यू क्या यूज़ कर लें भाई, थ्री पॉइंट वन फोर यूज़ कर लें तो टू जीरो से डेसिमल तो इसका हट गया और फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ट्वेल्व फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर आ गया। क्वेश्चन का मेन वो कड़ी वो आंसर आ गया जिसकी हेल्प से हम नेक्स्ट पार्ट को पूरा कर सकते हैं। और ये पार्ट पूरा करते वक्त आपने चैप्टर में पीछे जो भी पढ़ा है उससे ये सारी चीज़ें कवर नहीं होती, ध्यान से इस क्वेश्चन को आपको यहाँ तक करना है। ये करने के बाद अब हमें कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं बनेगी। क्या फाइंड कर देंगे नेक्स्ट हम लोग, वॉल्यूम ऑफ वायर, जो भी कॉपर वायर है उसकी वॉल्यूम। अब वो वायर है तो वो सिलेंडर की फॉर्म में है, सिलेंडर की फॉर्म में तो क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वेयर एच। भाई इसका सिलेंडर वाले एच को कैपिटल से इसको रख लो, वायर वाले को स्मॉल एच से रख दिया। तो यहाँ भी <clears throat> पाई की वैल्यू है वो मैं three point one four use कर रहा हूँ, जब यहाँ कर चुके हैं तो इस आर की वैल्यू क्या बनेगी, कॉपर वायर का diameter three upon ten centimetre है तो थ्री अपॉन ट्वेंटी सेंटीमीटर बन गया। आर स्क्वेयर है तो three upon twenty into three upon twenty into H twelve fifty six आ गई हुई हमारे पास। ऐसा करने के बाद यहाँ से इसको आप लोग सोल्व करोगे तो आपका रिजल्ट eighty eight point seven three centimetre square आएगा भाई। और ऐसा करने के बाद हमें पता है कि ये मास फाइंड करवा रहा है और मास के लिए हमारे पास क्या होता है भाई, वॉल्यूम इनटू में डेंसिटी। तो यहाँ वॉल्यूम बनी आपकी eighty eight point seven three और इनटू में आपके पास डेंसिटी वो क्वेश्चन में गिवन है ही। क्या गिवन है भाई, density of copper to be eight point eight eight gram पर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इसको एट पॉइंट एट एट से मल्टीप्लाई कर दो और इनको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमारा जो रिजल्ट बनेगा वो बनेगा क्या भाई, Seven eight seven point eight three gram, जिसको आप लोग क्या लिख सकते हो, seven hundred eighty eight gram approximately हम इसको यूज कर सकते हैं। ये था भाई आपका फर्स्ट क्वेश्चन, जिसमें आपने देख लिया कि पूरा टाइम लगा हमारा और इसको अच्छे से आपको करना पड़ेगा। नेक्स्ट बढ़िए आगे, क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारे पास, और सेकंड क्वेश्चन के अंदर क्या कह रहा है ध्यान दीजिए, थोड़ा सा ध्यान देते ही पता लग जाएगा। A right triangle whose side three and four centimetre other than hypotenuse. आगे क्या कहना चाह रहा है भाई, is made to revolve about its hypotenuse, find the volume and surface area of double cone so formed. अब जो डबल कोन है वो कैसे बन रहे हैं, बस बात तो ये है मेन पॉइंट ध्यान रखने का। तो ध्यान दीजिए आप यहाँ से, मैं राइट जब उसको किसके अलोंग, ये कह रहा है हाइपोटेन्यूज के अलोंग, यहाँ पे अगर उसको घुमाया गया, मैंने हाइपोटेन्यूज को इधर ले लिया तो इस साइड में आपके पास एक साइड थ्री है तो एक फोर है भाई। तो ये तो क्लियर है कि एक साइड को थोड़ा स्मॉल ले लो, एक को लार्ज ले लो। ऐसे ही इसको इस टाइप से जब घुमाओगे तो यही कंडीशन आपकी इधर से ये बनेगी और भाई नेक्स्ट इधर ये बन जाएगा आपके। तो इससे ध्यान दीजिए कि आपके पास एक कोन तो ये बन गया भाई ऊपर और एक ये नीचे, ये डबल कोन बन गया इससे भी। ये मैंने ले ली थ्री सेंटीमीटर साइड, ये मैंने ले ली फोर सेंटीमीटर साइड, ये थ्री सेंटीमीटर साइड है तो ये फोर सेंटीमीटर है। जो गिवन है उसके अकॉर्डिंग ए बी सी ये राइट एंगल ट्रायंगल है। क्या है हमारे पास क्वेश्चन में गिवन है, ए बी सी है वो राइट एंगल ट्रायंगल है, ये थ्री है ये फोर है, तो हाइपोटेन्यूज कितना हो गया, फाइव हो गया। तो सबसे पहले तो हाइपोटेन्यूज है वो बता दोगे आप। In right angle triangle A B C by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem की हेल्प से S C is equals to under root A A B square plus B C square बन जाएगा, जो कि आपके पास सिक्सटीन प्लस में नाइन बनेगा, रूट ट्वेंटी फाइव और फाइव सेंटीमीटर के इक्वल आ जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान देना है, मैंने इस पॉइंट को ओ डाल दिया। अब देखो इसके ही वॉल्यूम आ जाएगी हमारे पास, सरफेस एरिया और वॉल्यूम दोनों फाइंड करवा रहे हैं। चलो कोई ना, हम फाइंड कर सकते हैं। क्या क्या आ जाए भाई, एक तो रेडियस आ जाए और एक हाइट आ जाए, क्योंकि स्लेंट हाइट तो है ही, या रेडियस भी आ जाए तो उसकी हेल्प से हाइट आ सकती है, हाइट आ गई तो उसकी हेल्प से क्या आ सकती है, रेडियस आ सकती है। तो दोनों में से अगर कोई भी हमें यहाँ पे इनमें से मिल जाए तो हम उसके अकॉर्डिंग काम इजीली कर सकते हैं। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए आप, आप क्या लेके चलोगे, area of triangle A B C. एक बार तो आप लेके चलोगे विद बेस ए सी। क्या ले लोगे भाई? विद बेस ए सी। अगर ए सी बेस है तो ये देखो इस पर परपेंडिकुलर होती भाई हाइट है वो, तो ये आपका जो बी ओ है वो क्या हो जाएगी? हाइट बन जाएगी। और नेक्स्ट टाइम आप लेके चलोगे area of triangle A B C, अब की बार हम यूज़ कर देंगे with base A B. A B या बी सी में से ले सकते हो क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल है, ये भी तो 90 डिग्री का एंगल है भाई। तो जब बेस ए सी ले रहे हो तो हाफ इंटू में ए सी इंटू में O B is equals to half into में ए बी इंटू में बी सी आ गया। हाफ से ये हाफ तो आपका डिवाइड हो गया। ए सी है वो फाइव है, इंटू में ओ बी फाइंड करना है, ए बी है वो हमारे पास थ्री है और ये फोर है, तो यहाँ से O B is equals to twelve upon में फाइव सेंटीमीटर आ गया। जब ओ बी फाइंड हो गया तो आप लोग किस में ले लोगे? In right angle triangle A O B में पाइथागोरस थ्योरम यूज़ कर दो भाई। तो पाइथागोरस थ्योरम यूज़ कर देंगे तो हमें तो किसकी ज़रूरत है, यहाँ ओ ए फाइंड करना है, तो ओ ए स्क्वेयर बनेगा A B square minus B O square के। ओ ए स्क्वेयर बनेगा A B square. A B क्या है भाई आपके पास है थ्री है, थ्री का स्क्वेयर बन गया नाइन। बी ओ क्या है twelve upon five, one forty four upon में twenty five. O A square is equals to two twenty five minus one forty four upon twenty five हो गया। तो यहाँ से क्या बन जाएगा हमारे पास, O A square is equals to one eight upon twenty five. Square root लोगे तो O A is equals to nine upon five centimetre आ गई। ओ ए भी फाइंड हो गया। ओ ए फाइंड हो गया तो इस ओ ए की हेल्प से हम लोग क्या फाइंड कर देंगे, ओ सी फाइंड कर देंगे। ओ सी क्या होगा, ए सी माइनस में ओ ए। ए सी कितना है फाइव माइनस नाइन अपॉन में फाइव, तो twenty five minus nine upon में फाइव, ट्वेंटी फाइव से नाइन को तो sixteen upon five centimetre. O A O B O C जिनकी हमें ज़रूरत थी वो सभी हम फाइंड कर चुके हैं। कर चुके हैं तो यहाँ से आप लोगों को क्या फाइंड कर देना है भाई, इसको मैं अगर डी पॉइंट डाल दूँ तो सबसे पहले तो वॉल्यूम कह रहा है, तो volume of cone A B D, अलग अलग नाम लिख दो भाई, ए बी डी ये हो गया। रेडियस तो आर सबकी दोनों की सेम है हमारे पास। और यहाँ से आपके पास वॉल्यूम फाइंड करोगे तो वन अपॉन में three pi R square H, इसकी हाइट को एच वन ले लो, इसकी हाइट को एच टू ले लो आप, तो इन टू में एच वन लिख दो। वन अपॉन थ्री पाई की वैल्यू है वो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन लिख दी मैंने। इन टू में जो आर है हमारे पास, आर की जो वैल्यू फाइंड हुई, आर का मतलब है ओ बी, और ओ बी आ गया twelve upon five into twelve upon five into में एच वन, एच वन का मतलब है O A nine upon five.
यहाँ से इसको सोल्व कर दो भाई, कैलकुलेशन जो भी करोगे volume of A B D आ जाएगी। ऐसे ही फाइंड कर दो volume of B C D. B C D में वन अपॉन थ्री पाई की value twenty two upon seven और आर तो वहीं आपका twelve upon five, twelve upon five ही रहेगा, लेकिन एच बदल गई, इसके लिए एच सिक्सटीन अपॉन फाइव, इसको भी सोल्व कर दो। अब फाइंड करवा रहा है कि volume of a double cone, double cone के लिए वॉल्यूम बतानी है तो इन दोनों को ऐड कर दो भाई, जो भी वॉल्यूम आए क्या हो जाएगा, volume of A B D plus में volume of B C D, वो आपके पास वॉल्यूम आ जाएगी। ऐसे ही एरिया फाइंड करवा रहा है तो जो एरिया लिखा हुआ है, ये जो कोन बन रहा है यहाँ पे टोटल नहीं, क्या फाइंड करना पड़ेगा आपको, कर्व्ड सरफेस एरिया फाइंड करना है, ये ध्यान रखें। पाई आपके पास है, आर आपके पास है, एल ऑलरेडी है। देखो फर्स्ट वाले कोन के लिए एल थ्री है, सेकंड वाले के लिए एल कितना है, फोर है। इनका यूज करके आप सोल्व कर सकते हो। थोड़ा सा लेंथी है लेकिन इस पर काम अच्छे से हमें करना है। नेक्स्ट ध्यान दीजिए भाई, क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारे पास। थर्ड में कह रहा है ए सिस्टर्न इंटरनली मेजरिंग, तो जो लेंथ ब्रेथ हाइट गिवन है उसके अकॉर्डिंग से किस शेप में बन रहा है भाई, क्यूबॉइड के शेप में बन रहा है हमारे पास। यहाँ से आपके पास गिवन है, इसकी लेंथ है वो 150 सेंटीमीटर है, ब्रेथ है वो आपके पास 120 सेंटीमीटर है और नेक्स्ट हाइट है वो 110 सेंटीमीटर है। ये गिवन है आपके पास। Has 129600 centimetre cube of water in it, मतलब कंप्लीट फिल नहीं है भाई, इसके अंदर ये हमने अज्यूम कर लिया कि इस लेवल तक वाटर है भाई, कहाँ तक है, इस लेवल तक जो है वो इसके अंदर वाटर है, और इसमें जो वाटर है उसकी वॉल्यूम हमारे पास गिवन है और वो वॉल्यूम गिवन है भाई 129600 सेंटीमीटर क्यूब है। Porous bricks are placed in water until the cistern is full to the brim. Each brick absorbs 1/17th of its own volume of water. How many bricks can be put in the without overflowing the water, each brick being size? Bricks और गिवन है भाई। अब ब्रिक्स है वो भी किस शेप को फॉलो कर रही है, क्यूबॉइड को ही फॉलो कर रही है।
इसकी जो शेप है वो है 22.5 सेंटीमीटर, 7.5 सेंटीमीटर और भाई हाइट हो गई हमारे पास 6.5 सेंटीमीटर। ये गिवन है। लेकिन साथ साथ एक कंडीशन और गिवन है कि जो ब्रिक्स है वो absorbs one seventeenth of its own volume of water. जितनी उसकी वॉल्यूम है उसका वन सेवनटीन्थ वाटर है वो अब्जॉर्ब कर रही है, भाई सोख रही है वो। तो यहाँ से इसके लिए आप लोग क्या करोगे, सबसे पहले ध्यान दीजिए क्या फाइंड कर देंगे भाई हम यहाँ से, volume of cistern is equals to 150 into one twenty into one hundred ten, इन सबको मल्टीप्लाई कर देंगे तो 1980000 आ जाएगा। थ्री जीरो तो ये, ये फाइव टू टेन हो के फोर आनी आनी है सेंटीमीटर स्क्वेयर। उसके बाद नेक्स्ट लिख देंगे हम volume of water in cistern is equals to given है भाई अपने पास 129600 सेंटीमीटर स्क्वेयर। तो नेक्स्ट हम क्या लिख देंगे, volume of bricks to be filled in cistern is equals to 1980000 minus 129600। Subtract कर दो भाई, टू जीरो तो ये आएंगे ही आएंगे लास्ट में। 10 में से 6 को सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो यहाँ कितना आ गया, <clears throat> 4 आ गया। 9 में से 9 को कितना बन गया यहाँ पे, 0 बन जाएगा हमारे पास। और नेक्स्ट आप देख पा रहे हो 2, तो यहाँ 7 रह गया था, 7 से 2 को सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो 5 आ जाएगा, 9 से 1 के कर दोगे तो 8 आ जाएगा और 1, 1850400 सेंटीमीटर क्यूब हो गया। ये, ये वॉल्यूम है भाई, इस वाटर से ऊपर ये यहाँ तक इसको फिल करोगे, ये जो वॉल्यूम है हमारे पास ये, ये कह रहा है कि कितनी आ गई, 1850400 के इक्वल है। अब उसके बाद नेक्स्ट क्या ले लेंगे हम यहाँ पे, let number of bricks is equals to N. हमने अज्यूम कर लिया भाई इसमें कितनी ब्रिक्स है वो, वो डाल ली हमने, एन डाल ली है जिससे ये फुल हो गया। <coughs> तो इसके लिए आगे ध्यान देंगे, volume of Volume of N bricks, तो एन की ले रहे तो एन इंटू में क्या क्या साइज थी भाई इसकी, 22.5 इंटू 7.5 इंटू 6.5। इनको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमारे पास क्या बन जाएगा, इसके अंदर जो रिजल्ट है वो, वो बनेगा बेटा 1096.875 इंटू एन आ जाएगा, और वॉल्यूम है तो सेंटीमीटर क्यूब हो गई। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे volume of water absorbed by N bricks, भाई ये कह रहा है कि जो आपके पास ब्रिक्स की वॉल्यूम है उसका वन सेवनटीन्थ है वो वाटर ऑब्जर्व कर रही है। तो यहाँ से अपने पास क्या बन जाएगा, वन अपॉन में seventeen into volume of N bricks one zero nine six point eight seven five N आ जाएगा हमारे पास। उसके बाद आप यहाँ पे कंडीशन लगाओगे। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बनेगा भाई आपके पास है, जो हमें उसमें जितना फिल करना था वो आपके पास कितना हुआ, वो वॉल्यूम देखिए क्या आपके पास आई भाई, ए यहाँ से ये बना है 1850400 प्लस, अब इसमें जो वाटर ऑब्जर्व जो जितना कर लिया इन ब्रिक्स ने वो आपके पास कितना बना, वन अपॉन सेवनटीन इंटू में one zero nine six point eight seven five N. ये ऐड क्यों करना पड़ा है, क्योंकि जो रिमेनिंग की वॉल्यूम थी उस टैंक की वो तो आपके पास है भाई कितनी, ये थी, लेकिन उसमें से इतना वाटर तो ब्रिक्स ने ऑब्जर्व कर लिया, तो ये कर लिया, तो ये ऐड करोगे तभी तो ये इक्वल बनेगा किसके, वॉल्यूम ऑफ एन ब्रिक्स के, one zero nine six point eight seven five N बन जाएगा। तो एन की टर्म में एक ये है एक ये है, तो इसको राइट में पहुंचा दो। 1850400 is equals to one minus one upon seventeen, तो sixteen upon seventeen into N, मैंने एन को आगे लिख दिया, one zero nine six point eight seven five है। यहाँ से आपके पास क्या बन गया भाई, <clears throat> 17 इधर मल्टीप्लाई में आ गया, 1850400 है, और 16 इधर डिवाइड में आ गया, डिवाइड में आ गया one zero nine six point eight seven five is equals to N हो गया। तो यहाँ से इसको सोल्व करोगे तो आपके पास यहाँ से जो एन की वैल्यू आएगी वो आएगी बेटे 1792.41। अब नंबर ऑफ ब्रिक्स है वो पॉइंटों में तो आएंगे नहीं, और अगर इससे एक ज़्यादा बढ़ा देंगे तो वाटर ओवरफ्लो होगा। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसमें से एक कम को ही लिखेंगे कि वो तो N is equals to one seven nine two. तो N total number of bricks है वो आ गई one thousand seven hundred ninety two. तो भाई इस वीडियो में हमारे पास ये काम जितना भी हो उसका हमने उतना यहाँ प्रयास किया, लेकिन ये क्वेश्चन से आप लोग ज़रूर अच्छे से करें, क्योंकि इनसे आपको एक कंपटीशन लेवल के लिए भी एक अच्छे पॉइंट्स है वो सीखने को मिल रहे हैं। इस वीडियो में इतना ही, बाकी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।